आज pm kisan सम्मान निधि के बारह हजार रुपये हर साल यहां हर किसान परिवार को मिलते हैं। यानी आने वाले पांच साल में कम से कम साठ हजार रुपये हर किसान को मिलना तय है। मेरे परिवारजनों, जहां जहां भाजपा की डबल इंजन सरकार है वहां वहां केंद्र की हर योजना तेजी से जमीन पर उतरती है, या फिर भाजपा की राज्य सरकारें अपना भी कुछ उसमें जोड़ करके देती है। जहां जहां भाजपा सरकारें हैं वहां pm kisan सम्मान निधि के छह हजार रुपये के साथ भाजपा की राज्य सरकार भी अपनी तरफ से छह हजार किसानों को और जोड़ करके देती है। अब किसान को छह हजार रुपया और, यानी अब बारह हजार रुपया मिलना शुरू हो जाएगा।
तो जी हाँ साथियों, अभी आप लोगों ने मोदी जी को यहाँ पर सुने हैं। देखिए pm kisan सम्मान निधि की जो राशि है जल्द आप लोगों को जो है अब बढ़कर मिलने वाली है और साथ ही यहाँ पर 18वीं किस्त पर आप लोगों को जो है बड़ी सौगात मिल सकती है। इसमें जो है किसानों को जो है बड़ा लाभ देने का जो है सरकार का ऐलान है। और देखिए यहाँ पर अभी जो है 2024-25 के बजट में किसानों के लिए भी कई सारे यहाँ पर जो है लाभ के द्वार जो है सरकार ने खोल दिए हैं। तो चलिए यहाँ पर मोदी जी को सुनते हैं, किसानों के हित में, गरीबों के हित में, मजदूर, महिला और बेरोजगार साथियों के हित में कौन-कौन सी योजनाएं की जानकारी यहाँ पर देते हैं, कौन-कौन सी योजनाएं जो है अब आने वाले दिनों में शुरू होगा, बजट में क्या-क्या जो है प्रावधान किसानों के लिए, महिलाओं के लिए, बेरोजगार साथियों के लिए रखा गया है। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, कट कट कर स्किप करके अधूरा नहीं देखना है, क्योंकि आप में से अधिकतर साथी यही गलती करते हैं, वीडियो को कट कट कर अधूरा देखते हैं, जिससे कि कई सारी योजनाओं का जो है जानकारी नहीं हो पाता है आप लोगों को और उन योजनाओं से वंचित रह जाते हैं। तो ये गलती आपको नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है। साथ ही ये वीडियो कौन से राज्य से देख रहे हैं, अपने राज्य का नाम कॉमेंट करके बता दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर घंटी को ऑल पे सेट कर लीजिए। और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो चलिए लाइक कर लीजिएगा। और चलिए यहाँ पर हम मोदी जी को सुनते हैं क्या-क्या और कहते हैं।
लेकिन भाइयों बहनों, किसान विरोधी, गरीब विरोधी कांग्रेस सरकार आपके हित में ऐसा कोई फैसला ले ही नहीं सकती है। एक और उदाहरण मैं देता हूं, गरीबों को पक्का आवास देने की योजना और नल से जल पहुंचाने के अभियान को भी कांग्रेस ने लूटने का काम किया है। हरियाणा और गुजरात में भाजपा सरकारों ने शत प्रतिशत घरों तक नल से जल पहुंचाया है, लेकिन राजस्थान में अभी तक आधी आबादी तक भी पानी पहुंचा नहीं है।
माताओं बहनों से उनकी क्या दुश्मनी है मुझे समझ नहीं आ रहा है, वरना सबसे पहला काम कोई पानी पहुंचाने का करता और तब मेरी माता बहनें इतना आशीर्वाद देती, लेकिन उन्होंने नहीं किया, किया तो नहीं, होने भी नहीं दिया। मैं दिल्ली से नल के लिए पैसा भेजता हूं, पाइप के लिए पैसा भेजता हूं, और यहां कांग्रेसी कागजों पर नल लगाते हैं और पैसे डकार कर जाते हैं। आप ही मेरे परिवारजन है और इसलिए मेरे लिए तो आपका सपना ही ये मोदी का संकल्प है। आपकी हर चिंता मोदी की चिंता है। कोरोना के रूप में 100 साल की सबसे बड़ी आपदा मानवता पर आई। देशवासियों का जीवन बचे इसके लिए हजारों करोड़ रुपए मुफ्त खर्च करके मुफ्त टीकाकरण कराया। कांग्रेस के राज में गोदामों में अनाज सड़ता था और गरीब भूखे मरता था। मैंने गोदामों के दरवाजे गरीब के लिए खोल दिए, अन्न के भंडार खोल दिए। आज देश में दुनिया के इतिहास की सबसे बड़ी मुफ्त राशन की योजना चल रही है। 80 करोड़ लोगों को 3 साल से उनकी थाली भरने का काम मोदी कर रहा है, उसका चूल्हा बुझने नहीं देता है। और ये संकल्प कर लिया है कि इसे 5 साल और बढ़ाऊंगा, 5 साल और मुफ्त राशन पहुंचाऊंगा। देश के इतिहास में पहली बार किसानों के लिए Pm kisan सम्मान निधि से योजना बनी। अभी तक पौने तीन लाख करोड़ रुपए किसानों के बैंक खाते में जमा हो चुके हैं। पौने तीन लाख करोड़ रुपया किसानों के जेब में गए हैं।
तो जी हाँ साथियों, देखिए यहाँ पर मोदी जी ने बड़ा ऐलान कर दिया है और देखिए देश में तीसरी बार फिर से प्रधानमंत्री बनने के बाद किसानों के लिए 2024-25 के बजट में कई सारे जो है किसानों के लिए लाभ का द्वार जो है खोल दिया है। कई सारी योजनाएं का लाभ आप लोगों को मिलेगा, किसानों को कई सारी योजनाओं में सब्सिडी भी दिया जाएगा, क्योंकि देखिए भारत सरकार द्वारा कई तरह की जो है लाभकारी और कल्याणकारी योजनाएं जो है किसानों, मजदूरों, महिलाओं के लिए चलाई जा रही है। लेकिन इसके लिए बस आप लोगों को पात्र होना आवश्यक है। जिनमें देखिए किसानों को लिए भी एक योजना चलाई जा रही है जिसमें साल का 6000 दिया जाता है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि इस योजना में जो है लाभ जो है सीधे पात्र किसानों को दिया जाता है। अगर आप भी एक किसान हैं तो चलिए इससे जुड़ी जो है महत्वपूर्ण जो जानकारी हम आपको देंगे, पूरा वीडियो देखिए। और यहाँ पर मोदी जी देखिए आपको बता देते हैं, इसके लिए जो है किसान के पास 5 एकड़ या उससे कम भूमि होना चाहिए और जितने भी पात्र किसान हैं उनको सालाना 6000 रुपये जो है केंद्र सरकार देती है। वही इस पैसे को हर 4 महीने में दो हज़ार दो हज़ार रुपये की 3 किस्तों में दिया जाता है। और जो ये पैसा जो है सरकार डीबीटी के माध्यम से इस पैसों को जो है किसानों के खाते में सीधे भेज दिया जाता है। बीच में कोई भी बिचौलिया या फिर किसी भी ब्रोकर या दफ्तर या सरकारी कर्मचारी के आप लोगों को पीछे चक्कर काटने की आवश्यकता नहीं होती है। और इसमें वही किसान शामिल हो पाते हैं जिसके पास खुद का भूमि हो और साथ ही उनके पास जो है भूमि से जुड़े जो कानूनी कागजात हो और उनको ऑनलाइन यहाँ पर आवेदन करना पड़ता है। साथ ही देखिए आपको बता देते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का जो सत्रहवीं किस्त था, मोदी जी जैसे ही तीसरी बार प्रधानमंत्री बने तो सत्रहवीं किस्त का लाभ जो है किसानों को दे चुके हैं। पिछली किस्त जो सत्रहवीं किस्त जो का जो है लाभ नौ करोड़ से ज़्यादा किसानों को दिया गया है। वहीं अब अगली किस्त यानी कि अट्ठारहवीं किस्त जो है किसानों को जल्द मिलने वाली है। ये किस्त आप लोगों को देखे मिलेगा तो यहाँ पर बहुत सारे किसान जो है कमेंट कर रहे हैं कि ये किस्त क्या दो हज़ार रुपये ही मिलेगा या फिर इसको बढ़ाकर जो है चार हज़ार रुपये कर दिया जाएगा, क्योंकि मोदी जी देखिए कई सारे भाषण में बोल चुके हैं कि किसानों की आय दोगुनी करेंगे, pm kisan सम्मान निधि की जो राशि है अब बारह हज़ार मिलेगा, तो क्या इसको बारह हज़ार दिया जाएगा या फिर दो हज़ार का ही मिलेगा। तो साथियों देखिए यहाँ पर किसानों के लिए तो महत्वपूर्ण काम किया ही गया है और अट्ठारहवीं किस्त आप लोगों को देखिए अक्टूबर में मिलने जा रही है, तो अक्टूबर महीने में आप लोगों को जो है अट्ठारहवीं किस्त जो है मिलेगा। और इसके अलावा देखिए किसानों के तो बात किए हैं, किसानों को pm kisan सम्मान निधि में लाभ मिल रहा है, लेकिन देखिए इस 2024-25 के बजट में जो है किसानों के लिए फिर से यहाँ पर जो है कई सारी योजनाओं का जो है अब लाभ मिलने वाला है, क्योंकि देखिए यहाँ पर डेढ़ लाख करोड़ रुपए का जो बजट है देश के किसानों के लिए जो है जारी किया गया है, जिसमें अब किसानों को प्राकृतिक खेती के लिए भी अब जो है सरकार यहाँ पर लाभ देगी, प्रशिक्षण देगी और प्राकृतिक खेती करने वाले किसानों को जो है सरकार अपनी ओर से प्रोत्साहन राशि भी देगी। यानी कि अब देखिए अगर आप अपने खेत में जैसे आपके पास दस एकड़ है तो आप एक या दो एकड़ में प्राकृतिक खेती करना चाहते हैं, इच्छुक है, तो इसके लिए सरकार जो है आपको सब्सिडी देगी और प्रोत्साहन राशि देगी। साथ ही खाद बीज और अन्य जो है कृषि से जुड़े जो सामग्री है और उससे जुड़े जो प्रशिक्षण है आपको सरकार मुहैया कराएगी, जिससे आप जो है प्राकृतिक खेती कर सकते हैं। कुल मिलाकर देखिए सरकार का सोच यही है कि किसानों को प्राकृतिक खेती की ओर भी अब जो है ध्यान आकर्षण करना चाहता है, क्योंकि देखिए हमारा जो देश है कृषि जो है कृषि प्रधान देश है। हमारे देश में अधिकतर जो व्यक्ति हैं कृषि ही करते हैं और कृषि से ही हमारे देश का जो अधिकतर अर्थव्यवस्था जो है टिका हुआ है। तो ऐसे में किसानों को आगे बढ़ाने के लिए जो सरकार है कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ रही है। तो चलिए यहाँ पर मोदी जी और क्या क्या कहते हैं किसानों को, गरीबों को, महिलाओं को, आप लोग पूरा वीडियो देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर लीजिए। और आप ये वीडियो इंडिया में कौन से राज्य से देख रहे हैं अपने राज्य का नाम कमेंट करके बता दीजिएगा। तो चलिए हम मोदी जी को यहाँ पर सुन लेते हैं और
से डबल इंजन यानी बारह हजार रुपया करने का संकल्प लिया है, अब छह हजार होकर के बारह हो जाएगा। साथियों, मोदी अपना घर बनाने के लिए नहीं बल्कि देश के गरीब, मध्यम वर्ग, दलित, ओबीसी, आदिवासी का घर बनाने के लिए निकला है। मेरे जीवन का ये बड़ा बहुत संतोष है कि आज जब भगवान राम का अपना घर बन रहा है तो साथ साथ चार करोड़ से अधिक गरीब परिवारों के भी पक्के घर बन रहे हैं। ये कांग्रेस की सरकार ने रोड़े अटकाए हैं।